गिरिराज जी धर्म को मानने वाले हैं, बड़ा कट्टर धार्मिक है, धर्म के प्रति उनकी आस्था है, मैं जानता हूँ। तो इस तरह उन पर कोई बेतुकी आरोप लगाना जायज नहीं है। अरे ललन सिंह को नोटिस भेजने से क्या हो जाएगा? इन चीज़ों को, को देखिए, छोटी मानसिकता वाले ऐसे लोग हैं। अरे उनको गणना करके बता देना चाहिए था कि जितने कुत्ते वहाँ थे आज भी वहाँ इंटैक्ट हैं हमारे यहाँ हैं। नोटिस से ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं थी कि जब से वो कंठी लगाए होंगे नहीं करते होंगे, पहले खाते होंगे। बहुत लोग ऐसा रहते हैं जो कभी मीट मुर्गा या शाकाहारी मांसाहारी दोनों खा, लेकिन एक समय आता है जब वो प्रण लेते हैं तो मांसाहारी छोड़ देते हैं। तो ये कब का वीडियो है नहीं है ये तो वही लोग बता सकते हैं। अगर भक्षक वाली पार्टी के साथ रहेंगे तो भक्षक वाली गुण उनकी आ सकती है। तो अब जिस आरजेडी के साथ वो गए हैं वो भक्षक वाली पार्टी है, उनके साथ हो सकता है वो गुण आ गया होगा, लेकिन हमारे साथ रहकर वो ऐसा नहीं कर सकते थे। क्या गिरिराज जी ने कभी अस्वीकार किया है या ऐसा कभी उन्होंने कहा है कि हम मीट या चिकन नहीं खाते हैं? ऐसा तो उन्होंने नहीं कभी कहा है, खाते होंगे। अब देखिए, सनातन धर्म, हिंदू धर्म में बहुत से ऐसे मंदिर हैं, पीठ है, जहां मांस मदिरा दोनों कटता है, चढ़ता भी है।
बिहार में अब जात की राजनीति छोड़कर जानवरों के ऊपर राजनीति की जा रही है। आज से कुछ दिन पीछे ललन सिंह अपने यहाँ पे पार्टी करते हैं मटन और चावल का, मटन चावल के पार्टी करते हैं, जिस नेता प्रतिपक्ष विजय सिन्हा बताते हैं कि उस क्षेत्र से हजारों कुत्ते गायब हो जाते हैं, जिसके बाद बयानबाजी दोनों तरफ से चलती है। वहीं पे जदयू के प्रवक्ता नीरज सिंह भी वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग कर वीडियो लगा करके दिखाते हैं कि जो हिंदू और जो सनातनी की बात करते हैं, जो कंठी पहनते हैं, जो चंदन करते हैं, वो भी चिकन खाते हुए उनका वीडियो दिखा दे, giriraj singh का फोटो दिखाते हुए उन्होंने साबित कर दिया कि ये लोग डुप्लीकेट सनातनी हैं। अभी हमारे साथ बात करने के लिए अरविंद कुमार हैं, BJP के प्रदेश प्रवक्ता हैं। सर, क्या कहिएगा जो giriraj singh का एक वीडियो फोटो दिखाकर नीरज सिंह कह रहे हैं कि ये लोग डुप्लीकेट सनातनी है और वहाँ पे कहीं ना कहीं मांस का ग्रहण कर रहे हैं।
अच्छा, माननीय गिरिराज जी एक बड़े नेता हैं, मंत्री हैं। क्या गिरिराज जी ने कभी अस्वीकार किया है या ऐसा कभी उन्होंने कहा है कि हम मीट या चिकन नहीं खाते हैं? ऐसा तो उन्होंने नहीं कभी कहा है, खाते होंगे। अब देखिए, सनातन धर्म, हिंदू धर्म में बहुत से ऐसे मंदिर हैं, पीठ है, जहां मांस मदिरा दोनों कटता है, चढ़ता भी है। तो ऐसी ये ये बेतुकी बातें हैं, हैं? ये आदमी का व्यक्तिगत मुद्दा है, पर्सनल है। अगर गिरिराज जी खाते थे, ऐसा मेरा भी मानना है, और उन्होंने भी इसको स्वीकार किया है, नहीं स्वीकार किया है तो मीट खाना और नहीं खाना तो ये तो व्यक्तिगत तौर है।
giriraj singh कहते हैं चंदन टिक्का करते हैं और कंठी भी पहनते हैं गला में, तो कहीं सनातन में है कि कंठी जो पहनेगा वो ये मांस का ग्रहण नहीं कर सकता है।
नहीं तो ये अब अभी आज करते हैं कंठी पहनने के बाद, ये तो मैं नहीं देखा हूँ कभी कि जब से वो कंठी लगाए होंगे नहीं करते होंगे, पहले खाते होंगे। बहुत लोग ऐसा रहते हैं जो कभी मीट मुर्गा या शाकाहारी मांसाहारी दोनों खा, लेकिन एक समय आता है जब वो प्रण लेते हैं तो मांसाहारी छोड़ देते हैं। तो ये कब का वीडियो है नहीं है ये तो वही लोग बता सकते हैं, लेकिन ये व्यक्तिगत मुद्दा है और गिरिराज जी धर्म को मानने वाले हैं, बड़ा कट्टर धार्मिक है, धर्म के प्रति उनकी आस्था है, मैं जानता हूँ। तो इस तरह उन पर कोई बेतुकी आरोप लगाना जायज नहीं है।
नीरज नीरज सिंह वीडियो फोटो लगाकर प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं बड़े पर्दे पर और कहते हैं कि अगर इस तरह से किसी भी सना, जो सनातनी कहते हैं और BJP के जो नेता हैं अगर ये कहीं भी खाते हुए नजर आ जाएं तो आप लोग फोटो खींचिए और फोटो को वायरल कीजिए।
देखिए एक चीज़ बताएं, जाके मंदिर बहुत सारे ऐसे जो हिंदू धर्म के बड़े बड़े मंदिर हैं, सिद्ध पीठ है, वहाँ जाके जानकारी लेनी चाहिए कि वहाँ बलि दी जाती है, बलि की परंपरा रही है। कहीं कहीं मदिरा का भी वहाँ होता है और प्रसाद के रूप में मानता है। तो ये बहुत जगह की अलग अलग जगहों की अलग आस्था है। तो ये हर व्यक्ति पे डिपेंड करता है कि उनकी क्या आस्था है, किस आस्था के रहने वाले हैं। किसी की आस्था को आप गलत या सही नहीं ठहरा सकते हैं। मानना, किसी धर्म को मानना, उसके रास्ते पे चलना, उसके संरक्षण बनना एक बात है, और अगर कभी खाते होंगे तो खाते होंगे। आज तो मैं नहीं देख रहा हूँ गिरिराज जी खाते हैं।
जो कि जदयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष ललन सिंह है, उनके ऊपर आपके प्रदेश नेता प्रतिपक्ष विजय सिन्हा गहन आरोप लगाते हैं, उसके बाद उन पर नोटिस भी भेजा जाता है।
अरे ललन सिंह को नोटिस भेजने से क्या हो जाएगा? इन चीज़ों को, को देखिए, छोटी मानसिकता वाले ऐसे लोग हैं। अरे उनको गणना करके बता देना चाहिए था कि जितने कुत्ते वहाँ थे आज भी वहाँ इंटैक्ट हैं हमारे यहाँ हैं। नोटिस से ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं थी। एनिमल हस्बेंड्री विभाग का एक कानून है जिसके तहत पक्षी पशुओं की गणना होती है, लावारिस कुत्तों को भी गणना करके उसके बारे में कानून है, तो वो तो बता देंगे कितना कुत्ता पहले था और उस भोज के बाद आज भी है, कोई विवाद नहीं रह जाएगा। तो इन विवादों को नोटिस भेजना ये तो बहुत छोटी मानसिकता है।
आप लोग भी जब थे तो गए थे उनको उनके यहाँ भोजन करने के लिए, तो उस समय क्या खिलाए थे वो लोग?
मैं तो नहीं गया था भोजन करने।
आपके नेता सब गए थे।
देखिए, भारतीय जनता पार्टी के साथ रहकर किसी एलायज की हिम्मत नहीं है कि वो अनैतिक काम कर सके या इस तरह काम कर सके। अगर भक्षक वाली पार्टी के साथ रहेंगे तो भक्षक वाली गुण उनकी आ सकती है। तो अब जिस आरजेडी के साथ वो गए हैं वो भक्षक वाली पार्टी है, उनके साथ हो सकता है वो गुण आ गया होगा, लेकिन हमारे साथ रहकर वो ऐसा नहीं कर सकते थे।
आपकी आप जब ललन सिंह पार्टी किए थे तो उस समय में नेता प्रतिपक्ष आपके गए थे ना खाने के लिए,
गए होंगे,
तो उस समय क्या खिलाए थे वो?
अब ये तो उन्हीं से पूछ सकते हैं, नेता प्रतिपक्षी बता सकते हैं, क्योंकि मैं नहीं गया था तो मैं कैसे बताऊं।
क्या वो, वो जो बताया जा रहा है कि उस क्षेत्र से हजार कुत्ते गायब हैं लगभग, नेता प्रतिपक्ष आपके आरोप लगा रहे हैं, संगीन आरोप है।
देखिए, नेता प्रतिपक्ष से ही इन बातों को पूछना चाहिए। मैं पार्टी का प्रवक्ता हूं और पार्टी की नीतियों की बात करता हूं, और ये जो मुद्दा है ना, ये उनका बयान है और उस बयान के जवाब में हमें लगता है कि माननीय ललन सिंह वहाँ के सांसद रह चुके हैं और विजय बाबू ललन बाबू में अच्छे संबंध भी है, मधुर संबंध है, तो उनको जवाब दे देना चाहिए कि हाँ, हमने जनगणना कराई थी कुत्तों का, तब जितने कुत्ते थे भोज के बाद उतना ही है। तो इसमें अगर हम प्रवक्ता होकर भारतीय जनता पार्टी की नीतियों के बारे में पूछेंगे तो मैं बता सकता हूँ हमारा क्या रास्ता है, क्या उद्देश्य है। तो ये बातें ललन जी बता रहे हैं तो उस पर मेरा कोई टिप्पणी नहीं है।
क्या, क्या आप लोग मांग करना चाहते हैं? जांच, जांच होना चाहिए उस जो कुत्ते गायब हैं।
जांच होनी चाहिए, वो वो बता दें कि गायब है कि नहीं, वो कह दें कि नहीं गायब है, हो गई बात खत्म। सामाजिक जीवन में हर चीज में जांच आयोग नहीं बैठती है, लेकिन अगर उनको ऐसा लगता है कि माननीय विजय कुमार सिन्हा ने जो आरोप लगाया निराधार है, तो माननीय ललन बाबू या जदयू के प्रवक्ता ये बता दें कि नहीं, जितने कुत्ते हमारे यहाँ थे आज भी इंटैक्ट हैं, उतना है, हो जाएगी बात खत्म।
देखिए, हमारे साथ अभी थे अरविंद कुमार, जो कि BJP प्रवक्ता हैं। इन्होंने साफ तौर पे बता दिया कि जो आरोप लगाया जा रहा है वो आरोप ये कह रहे हैं कि ललन सिंह अभी भी गिन करके बता दे कि जो, जो भोज से पहले जितना कुत्ता था अभी भोज के बाद भी उतना ही कुत्ता है। फिलहाल आप देख रहे थे Janta Junction, मेरा नाम ऋषि।